अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। आज का जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है मेजरिंग टूल्स यूनिट फोर प्लम्बिंग का, वो है steel ruler. जैसे आप लोगों को पता है जो steel ruler है वो एक मेजरिंग टूल है जिससे हम क्या करते हैं, लेंथ्स को मेजर करते हैं या स्ट्रेट लाइंस बनाने के लिए यूज़ करते हैं हम steel ruler को। ये steel ruler स्टील का बना होता है या स्टेनलेस स्टील का बना होता है, स्प्रिंग स्टील का बना होता है, हाई कार्बन स्टील का बना होता है। ये मटेरियल्स इसमें यूज़ किए जाते हैं। इसके थ्रू हम डायरेक्ट मेजरमेंट करते हैं। इसके ऊपर मार्किंग्स भी होती है। ये हमारा steel ruler के बारे में था। अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है Callipers. Caliper भी हमारा एक मेजरिंग टूल है जिससे हम क्या करते हैं, मेजरमेंट के काम आता है। Caliper के दो साइड्स होते हैं, एक तो आउटसाइड एंड इनर Callipers. जैसे अगर हमें किसी मटेरियल के आउटर मेजरमेंट या आउटर डायमेंशन का मेजर कर, करना होता है तो हम आउटसाइड Caliper का यूज़ करते हैं। ऐसे ही इनसाइड Caliper में हम क्या करते हैं, अगर हमें मटेरियल के इनर डायमेंशंस मेजर करने होते हैं तो हम उसे इनसाइड Caliper कहते हैं। उसके बाद हमारा जो आउटसाइड Caliper के ऊपर एक स्प्रिंग लगा होता है, ये स्प्रिंग कार्बन स्टील का बना होता है। इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम लीफ स्प्रिंग कहते हैं। उसके बाद हमारे इनसाइड Callipers के दो लेग्स होते हैं, नट एंड स्क्रू होता है, पाइवट जॉइंट होता है। Thank you students.